खुद को चमत्कारी बताने वाले बाबा का चमत्कार खत्म हो गया है, क्योंकि इससे पहले धीरेन्द्र शास्त्री के भाई शालिग्राम गर्ग पे FIR हुआ था, उन्हें जेल भी जाना पड़ा और अब इस घेरे में धीरेन्द्र शास्त्री खुद घिर चुके हैं। ये पूरा मामला क्या है मैं आपको बताती हूँ। ये कुछ दिन पहले RAJASTHAN के कुंभलगढ़ किले में धर्म सभा लगाने गए थे। कुंभलगढ़ किले में उनका धर्म सभा था, जहाँ पे वो भाषण दे रहे थे, जिस बीच में उन्होंने विवादित बयान दे दिया। विवादित बयान ये था कि कुंभलगढ़ किले में हरी झंडी लगी हुई है, आप जाएंगे तो आपको पता चलेगा कुंभलगढ़ किले में हरी झंडी लगी है और उसको वो बोल रहे हैं कि इसको हम भगवे रंग की झंडी में बदलेंगे, यानी कि इसको हटा देंगे और हम इस पे भगवे रंग की झंडी लगाएंगे। तो फिर क्या था, पुलिस ने इस पे, इस बयान को बोला कि ये बयान विवादित बयान है, इससे भावनाएं आहत हुई हैं और इस पे, उन पे धीरेन्द्र शास्त्री पे धारा एक सौ तिरपन ए के तहत FIR दर्ज कर लिया। अब मैं आपको बताऊंगी धारा एक सौ तिरपन ए होता क्या है। ये दंड संहिता के हिसाब से धारा एक सौ तिरपन ए में धर्म, जाति, जन्म स्थान, निवास, भाषा आदि के आधार पर विभिन्न समूहों के बीच शत्रुता को बढ़ावा देने और सद्भाव बिगाड़ने के मामले में लगाई जाती है। वहाँ के लोगों का कहना है कि धीरेन्द्र शास्त्री सद्भावना बिगाड़े हैं, हमारे धर्म पे टिप्पणी किए हैं और हमारे, हमारा मानहानि हुआ है। अब RAJASTHAN की पुलिस ने उन पे FIR दर्ज कर लिया है एक सौ तिरपन ए के तहत और इस पे अलग-अलग मीडिया ग्रुप्स ने लिखा है, जैसे लल्लन टॉप ने, दैनिक भास्कर ने लिखा है, न्यूज़ 24 ने लिखा है। मैं पहले मैं बताऊंगी वो क्या-क्या लिखा है उन लोगों ने। उससे पहले मैं दिखाती हूँ कि ओबीसी महासभा ने क्या लिखा है। ओबीसी महासभा ने लिखा है, RAJASTHAN में बागेश्वर धाम के धीरेन्द्र शास्त्री पर धार्मिक भावना भड़काने का अपराध दर्ज। उदयपुर पुलिस ने किया धारा एक सौ तिरपन ए का मामला। बागेश्वर धाम के धीरेन्द्र शास्त्री की उदयपुर में धर्मसभा चल रही है। उन्होंने गुरुवार 23 मार्च को धर्मसभा में लोगों से आह्वान किया कि कुंभलगढ़ किले में हरे झंडे हटाकर वहां भगवा झंडा फहराओ। पुलिस के अनुसार उत्तेजक शब्दों के कारण कुछ युवकों ने कुंभल, कुंभलगढ़ किले पर उत्पात मचाया। इस मामले में केलवाड़ा थाना पुलिस ने 5 युवकों को गिरफ्तार भी किया।
RAJASTHAN पुलिस ने धीरेन्द्र शास्त्री के अन्य बयानों को भी संज्ञान में लेते हुए उनके खिलाफ धारा एक सौ तिरपन ए का मुकदमा दर्ज किया है। अब वहीं देखिए कि लल्लन टॉप क्या लिखता है। लल्लन टॉप ने लिखा है कि हरे झंडे हटाओ भगवाओ, धीरे धीरे शास्त्री और देवी देवकी नंद ठाकुर के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज। ये है लल्लन टॉप की हेडलाइन। और अब अब मैं आपको दिखा रही हूँ कि दैनिक भास्कर ने क्या लिखा है। दैनिक भास्कर ने लिखा है, बागेश्वर धाम के धीरेन्द्र शास्त्री पर RAJASTHAN में केस, धर्म सभा में कहा था कुंभलगढ़ में हरे झंडे हटाकर भगवा लहराओ, एसपी बोले बयान भड़काओ। जो खुद को चमत्कारी कहते थे, जो दूसरों की भविष्य बताने में एक पल भी जाया नहीं करते थे, जो भी उसके दरबार पे जाता था वो यही बोलते हुए आता था कि बाबा बहुत चमत्कारी हैं। लेकिन उस बाबा की चमत्कारी तब कहाँ चली गई जब उन पे इतनी बड़ी विपता आ गई। उनके भाई पे जब FIR हुआ तब उन बाबा को नहीं दिखा कि इस बाबा के साथ ऐसा भी कुछ होने वाला है। बाबा को सह तो मिल ही रहा है, टीवी चैनल्स वाले कवरेज कर रहे हैं, उनको दिखा रहे हैं बड़े-बड़े चैनल्स पे, तो उनको सह मिल रहा है। और वो अपने अंदर की जो भड़ास, इससे पहले उन्होंने बोला था कि हमें पाकिस्तान भेज दो, हम पाकिस्तान में भगवा झंडा लहराएंगे। इससे पहले उन्होंने ये भी बोला कि चार-चार बच्चे पैदा करो, एक दो भगवान को सौंप दो, एक दो खुद के पास रखो। इससे पहले वो आए दिन विवादित बयान देते हैं, लेकिन अभी कुछ दिन पहले उन्होंने बच्चों के लिए बोला था कि आप चार बच्चे पैदा करो, एक हमें दे दो और तीन-तीन आप अपने पास रखो। इससे पहले भी उन्होंने पाकिस्तान जाने की बात कही। हालांकि ये पहली बार नहीं है, आए दिन वो विवादित बयान देते रहते हैं, हम किसी के बाप से नहीं डरते, इस तरह की, की बातें वो करते रहते हैं। तो एक सबसे पहली बात तो ये है कि अगर वो बाबा हैं तो इस तरह की बात नहीं कर सकते। और गलती उसकी नहीं है, गलती उस ढोंगी बाबा की नहीं है, गलती मीडिया कवरेज की है, जो मीडिया उनको कवर कर रही है, बड़ा प्लेटफॉर्म दे रही है। दिन एबीपी न्यूज के पत्रकार गए थे वहां पे, उनके चरण में बैठे थे बाबा। मुझे भी लगा था, हम सबको लगा था कि शायद वो बाबा बहुत ज्ञानी हैं, बहुत ज़्यादा सच में दूरदर्शिता है उनके अंदर, वो दूर की चीज़ें अंदर की चीज़ें जान जाते हैं। लेकिन जब सुहानी शाह आई, सुहानी शाह ने कहा ये एक मैजिक है, ये एक मैजिक है, इसे कोई भी कर सकता है। अगर आप इस पे पढ़ाई करेंगे, जिस तरीके की, जिस तरीके का, जिस तरीके से हम लोग इंजीनियर्स की पढ़ाई करते हैं, जिस तरीके से हम पत्रकार की पढ़ाई करते हैं, उसी तरीके से मैजिक की भी एक पढ़ाई है, आप करेंगे तो आप भी कर सकते हैं। इस बाबा ने एक कसर भी नहीं छोड़ा लोगों को अंधविश्वास में डालने का।
मुझे याद है वो रजत शर्मा के शो में गए थे, जब रजत शर्मा से कहा था आप अपनी जोरू को छोड़ के, अपनी पत्नी को छोड़ के लोग अगर मुझे कुछ सारी अपनी संपत्ति दे देंगे तो हमें कोई हर्ज नहीं है, हम सारी चीज़ें स्वेच्छापूर्वक स्वीकार करेंगे। अब बाबा पे आन पड़ी है, इस बाबा को तीन साल की सजा हो सकती है, साथ में जुर्माना भी हो सकता है या दोनों ही हो सकता है। आप इस बाबा के बारे में क्या कहेंगे? बाबा चमत्कारी हैं या बाबा की चमत्कार धूमिल पर रही है? आप में से कई सारे लोग इनके फ़ैन भी होंगे, बहुत लोग स्टेटस लगाते हैं, बहुत लोग मानते हैं इनको। आप लोग को क्या लगता है ये बाबा सच में चमत्कारी हैं या अभी जो बाबा के साथ हो रहा है वो बहुत अच्छा हो रहा है? आप लोगों की इस वीडियो पे क्या प्रतिक्रिया, अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए। धन्यवाद।